माधव विद्यासंगूर ओनलाइन टीचिंग में विद्यार्थी मित्रो आपका स्वागत है पार्ट तीन समझदार नन्ही इसका मतलब होता है समझू नन्ही सबका सोभाव एक जैसा नहीं होता अच्छे सोभाव वाले लोग हमेशा अच्छे काम करते हैं वे दूसरों की भलाई करते हैं बुरे सोभाव वाले लोग पुरा काम करते हैं जो उनका भला करते हैं उनके साथ भी वे बुरा वेवार करते हैं हमें किसी भी परिस्ती में किसी काम बुरा करना नहीं चाहिए हैं विध्यार्थी मीत्रों मैं आपको इस पाट की कहानी बदाती हूँ, वह आप द्यान से सुना नन्ही बतक टट पर आई तो उसने देखा कि बिच्छु दलदल में खस्का है बिच्छु नन्ही से प्रात्ना की बहन मुझे बचालो नन्ही को उस पर दया आ गई बिच्छु को दलदल से उठाकर सुखे स्कान पर रख देया बिच्छु को सेतानी सुजी उसने नन्ही को डंक मार दिया नन्ही पीडा से तड़क उखी उसने बिच्छु से पूछा क्यों भाई तुमने मुझे डंक क्यों मारा बिच्छु लापरवाई ते बोला क्या करू डंक मारना मेरा स्वभाव है नन्ही बोली तुम यह गंदी आदर छोड़ दो नहीं तो कोई मुसिबत में तुम्हारी रक्षा नहीं करेगा बिच्छु उसकी बात अनसुनी कर आगे बढ़ गया नन्ही अपनी मा के पास नदी में चली गई माने बिच्छु माने पूछा नन्ही बेठी तुम कहा रह गई थी नन्ही बोली मा एक बिच्छु दलदल में हस गया था उसे बचाने में देख हो गई मा खो सुकर बोली बेठी यह तुमने बहुत अच्छा काम किया विद्याती मीत्रों, अब मैं आपकों खुजराती में उसको समझाती हुँ एक नानी बतक हती, अने ते टटपर हती, अने त्यां एक विची कादव मां खसाई गयों गतों विची ए नन्ही ने जुईन एविननती करें छे, के बेन मने बचावीलो अने ए नन्ही ने दया आवी जाई छे, अने विची एने कादव मां थी उपाडी ने सुकी जग्याओ पर मुकी दाई छे पन विची होई छे, ए खुबच गंदी आदतनो गुलाम होई छे एले ए पोते एने बचावे छे, छता पन एने डंख मारी दे छे अने डंख मारवाथी नन्ही खुबच पीडाथी कराडी उठे छे पचे विची ने एक के छे, केम के में तने बचावी, अने तु मनेज डंख मारे छे जारे तु खरे घर मुस्सिबत माहसे, त्यारे कोई तने मदते नहीं आवे त्यारे आवी वार सांबले छे, अने एनी वारतने सांबले वगर अच, ए पोते आगल चाली जाय छे पची ए नन्ही नी मा, ए नन्ही ने पुछे जे के केम ताने आवता मॉलू टई गयू त्यारे नन्ही बोले छे एक मीची मां कादव मां फसाई गयो हतो एने हुँ बच्चावा मां मोलू ठाई जय अब आगे विद्याति मेत्रो नन्ही बोली लेकिन बडले में उसने मुझे डंक मार दिया मां बोली बिच्चो अपनी गंदी आदत का गुलाम है तुम उसे चाहे कितनी बार बचाओ वह बार बार डंक मारता रहेगा नन्ही बोली मां में उसकी गंदी आदत छुडा कर रहोंगी कुछ दिन बार बिच्चो के प्रान पुन संकट में पड़ गए इस बार वह पानी की धारा में जागी रह और डुबने उतारने लगा मत सामने देकर बिच्चो को नन्ही की याद आई वह नन्ही को पुकारने लगा नन्ही ने उसकी करुण पुकार सुन ले वह जपट कर बिच्चो के पास आ गई सहसा ही उसके मन में विचार आया अब मैं इस गंदे सभावाले विच्ची को नहीं बचाऊंगी विद्याती मीत्रो नन्ही बोली के हवे कदाच एप खरीवार पन जो कादव मां फसाई जसे तो हुए यने बचावीश नहीं अने एक बाजू ए निने पन करे छे के हुँ एक नी गंदी आदर छोड़ावीने राई एक वखा ते हुँ पने छे फरीवार विचीना प्राण मुशिबत मां फसाई जाए छे ते पाणीनी धारामां डुबवा लागे छे मुरुस्तियुर सामे जोईने यने नन्हीनी खुब याद आवो छे अने पोते नन्हीने बुमो पाड़ी अने पोताना बचावा माटे कहे छे पन मनमा एने विचार आवे छे के आ विची खुब खरा बादत वाडो छे तो हुँ एने बचावीश नागे अब आगे बिच्चु गिडगिडाने लगा बहन मुझ पर दया करो नन्ही का मन डोल गया उसने सोचा हो सकता है उसने अपनी गंदी आदत छोड़ दी हो नन्ही ने बिच्चु को दोबारा जीवन दान दिया बिच्चु अपने सभाव के अनुसार उसे डंग मारने के लिए आगे बड़ा नन्ही उसका इरादा समझ गए वह मुस्कुरा कर बोली बिच्चु बाई थी ठक्यो गए डंग मारो अईया विद्याठ्ट मीत्रो विच्ची अने कगरवा लागे छे के बहें तुमने बच्चावी दे आना कारणी पिलू नन्ही नू मन छे ए पिंगली जाई छे अने विच्ची ने कादव माथी पोटे बचावानी पोसिस करे छे ना ने विच्ची बिजी वार जीवनदान आपे छे विच्ची पोताना सोबाव प्रमाडे ये फरिवार डंग मारवा जाई छे तो पेलि नन्ही तरत जेनू इरादो समझी जायい छे अने पोते हसी ने बोले छे, विछी बाई, के मंटकी गया, डंक मारोने मनी, बिच्छू सरम से पानी-पानी हो गया, ब, खिस्या गर बोला, बहन एक बात बताओ, मैंने सदा तुम्हारे साथ विश्वास गात किया, फिर भी तुमने मेरे साथ बलाई ही-ही, एसा क्यों? अवे विची ने खुबत सरम आवे चे, अने पोते सरम दी पानी-पानी खाई जाए चे, अने एने के चे के बहन, मुतो दर वकत तमारी साथ विश्वास गातत करू चू, छता तमे मारी साथे बलू केम करू चू, आवू केम? नन्ही बुली, बलाई करना मेरा सवभाव है, मैं तुमसे बढला लेने के लिए अपनी अच्छी आदत क्यों छोड़ दू, मेरा काम बचा ना है, मैं मुसिबत में पड़े को बार-बार बचाती रहा हूँगी, तुमारा काम टंक मारना है, तुम मारते रहो, देखती जित्ता है, पची नन्ही बोले चे, बल्लू करू, ए मारो सवभाव चे, हूँ बदलो लेवा, मारी सारी आदसा मारे छोड़ी दव, मारू काम बचावानू चे, हूँ मुसिबत मां पड़ेला, मानोसोने हम्मेसा बचावती रह, तारू काम डंक मारवानू चे, तुम तु जीते छे, पुझो तो खरा, बिच्छु पस्तावी से भर गया, बोला, नन्ही बहन, आज तुम जीत कई, मैं वचन देता हूँ, कि अब मैं किसी निर्दोष जीव को डंक नहीं मारूगा, नन्ही घूसो कर, नदी में चल दी, माने आज फिर पुचा, बेटी कहा देर कर द नन्ही पूरी गटना बताती है, मा, प्यार से बोली, प्यारी समधार नन्ही, भले लोग अपनी बार-बार की बलाई से उसी तर बुरे लोगों को भला बनाने की रा दिखाते है, नन्ही प्रस्कन न होकर थिरपने लगी वीचिने खुब पस्ताओ थरू, बोलो, नानी बहें आजे तू जिती गई, हुँ ताने वचना पूचू, क्या हुँँ कोई निदोस प्राणी न डंक मारीस नही, नानी खूस्ताईने नदीमा चाले ने, माय तेने पूच्यू, बेटी क्या मोडू कर्यू, नानी ये, नन अध्री बोली, समझू, ननही, वला मानसों पोतानी वारंबार बलाई थीच, खराब मानसने वला बनवानों मार्ग बतावे छे, ननही, खूस्ताईने नाचवा लागे, विद्यार्थी मित्रो, में तमने पाठनी समझूती, आपने लायू लेक्चर मा, में आपाठ समझा अभी दिडों छे, अनने आपने आ विद्यो मा पन पाठनी तमझूती, आपी छे, अवे विद्यार्थी मित्रो, आगर सब्दार, अने मुहावरे, अवे पचीना, अने अभ्यास, आटनु आपने विद्यो नंबर कोमा, तमने समझावी, त्या सुखे, पड़ा मिद्यार् झाल